गुड इवनिंग साथियों, और जैसे कि अभी क्लासेस चल रही थी सीड्स की, क्लासेस उतनी रेगुलर नहीं चल रही थी जितनी की चलनी चाहिए थी, लेकिन जो मेरा हिस्सा था मैंने उसको हमेशा से चाहा था कि ईमानदारी से मैं पूरा करूँ। कई बार बच्चे चेंज हो जाते थे, लेकिन मैं नई तकनीकों को लाने को लेकर के बहुत ज़्यादा जो है उत्सुक हूँ और बहुत ज़्यादा आसान्वित भी हूँ। और पहले भी लोगों ने देखा है कि जो अच्छी तकनीक्स होती है ना, उनके आने से पढ़ाई लिखाई और समझदारी का लेवल जो होता है छात्रों का वो काफ़ी बढ़ जाता है और आउटपुट बहुत अच्छा आता है। देखिए, ट्रेडिशनल तरीके को रिजेक्ट नहीं किया जा सकता, लेकिन जो मॉडर्न जो तरीका है उसका इस्तेमाल अगर हम लोग पारंपरिक तरीकों के साथ करें तो रिजल्ट जो होगा ना वो बहुत अच्छा आएगा। मैंने खुद देखा भी है, लेकिन उसमें मेरे खुद के बहुत सारे प्रयोग भी हैं जिसको मैं धीरे धीरे करके लागू करना चाहता हूँ। तो देखिए, मेरा शहर को छोड़ के बाहर जाने का कोई प्लान नहीं है, क्योंकि अब जो है ना, जिस फेज में उम्र के मैं पहुँच रहा हूँ उस फेज में आने के बाद लोग विदेश से भी अपने देश में लौट आते हैं। इसलिए मेरा किसी विदेश में सेटल होने का बिल्कुल भी कोई इच्छा ही नहीं है। देखिए, यहाँ अपने लोगों के बीच में ज़्यादा मैं कंफर्टेबल हूँ, लेकिन मैं आउटपुट देना चाहता हूँ रिजल्ट के फॉर्म में कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स हों। और मैंने देखा है यहाँ पर अपने यहाँ भी कि लोग बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं, बहुत बड़े दावे। तो अभी मैं काम की बात पर आता हूँ पहले कि सबसे पहले तो ये मान के चलना है कि क्लासेस रेगुलर करिए। अब एकदम भूल जाइए कि कहाँ क्लासेस हो रही है। मैं बात करूँगा आगे सर से, अगर सर बोलते हैं कि वो क्लासरूम अच्छा है तो सबके लिए अच्छा रहेगा वहाँ पर, अन्यथा जब तक नहीं होता है तब तक, जैसे कि मेरा घर है तो तब तक मेरा घर भी एक अच्छा बेस्ट और कंफर्टेबल प्लेस है और यहाँ किसी किस्म की समस्या नहीं है। बस ये है कि हल्का सा ये अंदर पड़ता है, लेकिन उतना भी अंदर नहीं। इससे भी आप दिल्ली जाएं या बाहर जाएं तो आप देखेंगे कि एकदम महान गलियों में इंस्टीट्यूशंस खुले हुए हैं और वहाँ भी बच्चे रह रहे हैं, तो वो कोई इशू नहीं है। छोटा सा शहर है और इसमें भी ये एक जगह है मेरे पास यहाँ। और दूसरी चीज़ क्या है कि दरअसल मैं जब काम कर रहा था जे ई सी आर सी में, और वहाँ डी जी पी थे पहले राजस्थान के, पी के तिवारी, उनके साथ मेरा बहुत क्लोज़ कनेक्शन था, बहुत नज़दीकी था। तो बहुत सारी बातें वो हम लोग के साथ वो बहुत सारे सेशंस में बताया करते थे, जिसमें कि बताते थे वो कि जैसे छात्रों का मन नहीं हो ना पढ़ने का, उनको फील्ड में ले जाइए। जैसे फील्ड में पढ़ेंगे तो फील्ड में ले जाइए, कहीं और जगह पर ले जाना है तो और जगह ले जाइए। तो मैंने इंजीनियरिंग कॉलेज में जब मैं पढ़ाया, मैंने उस दौरान मैंने बहुत सारे समय बच्चों को ना फील्ड में पढ़ाया। फील्ड भी काफ़ी बड़ा था, या उन पगडंडियों पे बैठा करके आज वो बच्चे जो है ना दुनिया की बेस्ट सर्विसेज में और अपने देश में भी अच्छी सर्विसेज में सेटल्ड हैं और उनकी संख्या भी हज़ारों में है, लगभग 2000 है। तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ मैं ही उनको पढ़ा रहा था, लेकिन मैं भी मेजर फैक्टर था। जैसे मेरे सब्जेक्ट्स में जो छात्रों का रिजल्ट जो था ना, सौ हंड्रेड परसेंट रहा कई बार, और मेरा सबसे बढ़िया रिकॉर्ड था। उतना अच्छा रिकॉर्ड जो है ना उस क्षेत्र में अभी तक किसी का नहीं है, डॉक्यूमेंटेड है मेरे पास हंड्रेड परसेंट। तो ऐसा मैंने क्या किया, क्या किया तो मैंने मिशन टेन एक्स को मैंने बहुत सीरियसली लिया, उसको प्रैक्टिकली जो है अप्लाई किया अपने कामों में, और रिजल्ट बहुत अच्छे आए। इंजीनियरिंग कॉलेज में, टेक्निकल कॉलेज में, जहाँ पर लोग लैब में घुसेड़ते हैं स्टूडेंट्स को, मैं उनको बाहर लेकर के गया प्रकृति के बीच में, वहाँ मैंने पढ़ाया। तो यहाँ पर भी मेरा यही है कि मेरा घर तो है ही, बढ़िया है, वेल अच्छी जगह है, लेकिन कभी अगर हमारी इच्छा करे तो हम सारे लोग जो ग्रुप में बढ़े हुए हैं छात्र समेत इंदिरा स्टेडियम चले जाए, या फिर कभी इच्छा करे तो पटेल मैदान चले जाएं। कभी छुट्टी लेनी ही नहीं है, क्यों छुट्टी लेना। हाँ, और भी अच्छे टीचर्स हैं जो हमारे संपर्क में हैं, वो भी आ जाएंगे। अ, सबसे पहले इधर एक सिलेबस का पूरा फॉर्मेट हो, जो सिलेबस कंप्लीट करते चलना है, रेगुलर टेस्ट हो और आंसर राइटिंग की जो प्रैक्टिस होती है रेगुलराइज वे में हो, और इस तरीके से चार से छः महीने में ही बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। वैसे अभी आ, मैं ग्रामीण साइड में जहाँ पर मैं वर्क कर रहा था, वहाँ पर भी मैंने बहुत बेहतरीन कार्य किया। डेढ़ साल में बच्चे का रिजल्ट हुआ बीपीएससी में, सीडीपीओ में और बाकी जगहों पे। डेढ़ सालों में उससे पहले ही हो गया था, इतने दिन तो हमने उनको दिया भी नहीं था। चार से छः महीने में ही बहुत सारा बदलाव आ गया था। हमें भी यहाँ पे यही करना है। ये हमारा होम डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ पे हमें हर एक तरीके की सुविधा भी है, सपोर्ट भी है। तो ये है कि सब लोग जो है ना, उनको इकट्ठा होना है, छुट्टियाँ नहीं लेनी चाहिए। मेरा पर्सनल ये है कि पढ़ाई क्या है ना, एक तरह का एंटरटेनमेंट है, एक तरह का क्या है वो इंटरटेन, इसको वर्क की तरह क्या लेना, पढ़ाई को वर्क की तरह नहीं लेना है। ये एक तरह का मनोरंजन है, नई चीज़ें सीखना, अपने आसपास के बारे में जानना, कई ऐसी जानकारियाँ जिसको जान के हम खुद अवाक रह जाते हैं, अरे ये बात तो हमें पता ही नहीं थी। और वो जानने के क्रम में बहुत इंटरेस्ट जगता है और जानने की इच्छा करती है। तो पढ़ाई को मैं मनोरंजन मानता हूँ, ये कभी वर्क है ही नहीं। तो इस हिसाब से, और जो पढ़ाने वाला जो टीचर होता है ना, वो एक कलाकार समझिए, जो कि क्या करता है, अपने छात्रों को बांध के रखता है इस हिसाब से, ताकि उनको बोझिल ना लगे। खास करके सीनियर क्लासेस में जहाँ पे अच्छे कॉन्सेप्ट्स बताना हो तो आराम आराम से उनको बताना और तोड़ के बताना, फिर उस पर वर्क कराना सबसे बेहतर होता है। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि जो अच्छे रिजल्ट्स की पुनरावृत्ति हमने बाहर में की थी, वो हम लोग अपने यहाँ अपने क्षेत्र में करें। तो इसको लेकर के मैं बहुत सीरियस हूँ। छात्रों को है जो जो रास्ता मैं दिखाऊं उस रास्ते को फॉलो करना है और छोटे-छोटे टारगेट्स अचीव करते हुए बड़े टारगेट्स पे क्लिक करना है। पता चल जाता है बहुत पहले कि प्री में होगा या नहीं होगा, मेंस दे रहे हैं तो मेंस में हम टक्कर दे पाएंगे या नहीं, या क्या होगा, ये पता चल जाता है बहुत अच्छे तरीके से। तो हम लोग सभी तर, तरीके से जो है इन सारे कामों में भिड़ेंगे और टाइम नहीं वेस्ट करना है। मेरे इच्छा है कि आज रात जैसे रात के आठ नौ बजे मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी से शुरू कर दें क्लास, क्या दिक्कत है, नहीं तो कल से शुरू कर दें क्लास। और यहाँ पर अब वो टाइमिंग का भी दिक्कत नहीं है टाउन में, क्योंकि मैंने रात के दस बजे भी देखा है कि बच्चे जो हैं बैग वैग टांग से कहीं आ जा आना जाना कर रहे होते हैं, इवन गर्ल्स भी। अब वो ज़माना नहीं रहा कि हाँ कोई समस्या है, कोई समस्या होगी नहीं, बिल्कुल नहीं होगी। और दूसरी चीज़ क्या है कि कोई भी समस्या हो तो मैं सबके साथ खड़ा हूँ हमेशा ही, बहुत अच्छे तरीके से, बहुत मजबूत आदमी हूँ मैं और बहुत मजबूती से खड़ा हूँ। तो ये है कि पढ़ना है हर हाल में, और क्या रखना है, कंटिन्यूटी रखनी है, कोई दिन क्लास बंक नहीं, रेगुलर होमवर्क बनाना है। कुछ भी हो, जैसे दीपावली है तो दीपावली से पहले पढ़ाई की जा सकती है। हम लोग कोशिश कर सकते हैं जिस दिन दीपावली है उस दिन मैं लाइव हो जाऊं सुबह सुबह के टाइम में। सुबह थोड़ी ना होती है कोई एक्टिविटी घरेलू दीपोत्सव वगैरह, उस दिन मैं लाइव हो जाऊं, उस दिन भी क्लास हो, कभी छुट्टी नहीं और लगातार, मतलब मैं नहीं हूं तो कोई और है, कोई और नहीं है तो और है, कुछ डिस्कशंस है ना, उस पर कोई ब्रेक नहीं होना चाहिए जब तक कि फाइनल जॉब ना हो जाए। अगर आप एक बार जॉब में चले गए और जॉब से अगर सेटिस्फाइड है तो फिर आप अपना मर्जी जी जैसे रहना है वैसे रहिए। और भी मैं बता दूं, एग्ज़ाम निकालना बहुत आसान है और निकालना चाहिए। हम लोग मिल करके बहुत सारी चीज़ों का सॉल्यूशन ढूंढेंगे। हाँ, बाहर से बहुत बुलावा है, जैसे पटना हो गया, दिल्ली हो गया, और अच्छे अच्छे ऑफर्स भी आते हैं। तो कभी जाऊंगा भी तो दो तीन महीने के लिए जाने का अलग इशूज़ है। जैसे उड़ान के तरफ से बहुत अच्छा ऑफर आया था तो मैं गया नहीं, और ज़रूरी नहीं कि जाऊं। मेरी प्राथमिकता यही है कि मैं यहीं रह के अपने होम डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पे मैंने कभी काम नहीं किया या कभी ध्यान नहीं दिया, यहाँ पे रह के ही वर्क करना चाहता हूँ। ये मेरी इच्छा है। ये नहीं कि मैं अब इस उम्र में बाहर जाऊँ और फिर वहाँ पे फिर और बाहर चला जाऊँ और फिर वो एंजॉय करूँ। जो टाइम था वो मैंने काफ़ी अच्छा एंजॉय किया, काफ़ी वर्क भी किया अलग-अलग जगहों पे। अब चाहता हूँ कि पेरेंट्स हैं और बाकी लोग हैं, जो फ्रेंड सर्किल है, जो कि यहाँ पर मैंने पहले से है और कुछ क्रिएट भी हुए हैं, उन सब के बीच में ही रहना, अपनी आइडियोलॉजी को यहाँ प्रोपोगेट करना, जो मैंने बाहर से अच्छे तरीके से सीखी है, जो वर्क कल्चर जाना है।
जो स्टडी के मेथड्स को समझा है, तो इन सबको मैं यहाँ लेके आना चाहता हूँ। हाँ, कई जगह मैंने ज्वाइन नहीं किए, उसके अलग इशूज़ हैं, वो मेरी मर्ज़ी है, उसको लेकर के कोई और इशूज़ होने की ज़रूरत नहीं है। टीचिंग मुझे पसंद है और इसी में मैं चाहता हूँ कि आगे फर्दर कंटिन्यू रहूँ। तो चलिए हम लोग मिलते रहेंगे, बार बार मिलेंगे, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक लेकर के फिर पढ़ाई करेंगे और रेगुलर पढ़ेंगे, बोझिल तरीके से नहीं पढ़ेंगे, एकदम आसान तरीके से, बढ़िया तरीके से। और वहीं पे मैं बताता जाऊंगा कि कहाँ इशूज़ है, कहाँ हम लोग रिजॉल्व कर सकते हैं। क्लासेस मत मिस करिए, क्लासेस मत बंक करिए, क्लास में एकदम मस्त तरीके से आइए और एकदम अच्छे तरीके से एक बढ़िया एस्पिरेंट बनिए। सफलता ज़रूर मिलेगी, ना नुकुर का सवाल नहीं है। क्लासेस कंटिन्यू रखना है। शीर्ष आईएएस में मैं बात करूंगा, आगे क्या इशू है सब मुझे नहीं मालूम, लेकिन जो भी इशू होगा उसको हम लोग रिजॉल्व करेंगे, सॉर्ट आउट करेंगे। मेरे पास सब कुछ है, ये इधर आप देख रहे हैं कुछ लाख रुपए का बोर्ड है ये, जहाँ मैं कंप्यूटर है, जहाँ से मैं बैठ के बात कर रहा हूँ, ये ये सारा चीज़ है। नीचे प्रिंटर और अदर सेटअप्स है वगैरह है। और यहाँ पे सबसे कमाल बात है, मेरे अलावा कोई ज़्यादा इंटरफेयर होता ही नहीं है किसी और का। तो और बाकी और भी स्पेस है अपने पास, ठीक है। और राणा हॉस्पिटल के पास पड़ता है ये, जहाँ से मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ज़्यादा दूरी वगैरह नहीं है किसी किस्म की कि हाँ ठीक है, टाउन एरिया है। और धीरे धीरे जैसे संडे को सुबह में ही क्लास रह जाएगी ज़्यादातर, शाम हो गया ज़्यादा तो हम लोग उसके अरेंज करेंगे, वो कोई दिक्कत नहीं है। शहर के बच्चों के लिए तो रात में दस बजे भी कोई लेट नहीं है। दस बजे के बाद तो मैं ही सो जाता हूँ, दस बजे तक सो जाता हूँ, इसलिए दस बजे के बाद तो क्लास नहीं चलाने की बात होगी। लेकिन इससे पहले दिन वगैरह का जो वक्त होगा ना, उसमें हमारी क्लासेस कंटिन्यू रहेगी। हमारे साथ हमारे और सहयोगी हैं जो जुड़ेंगे और बाकी सर वगैरह हैं उनको भी हम लोग अपने साथ जोड़ेंगे। जहां मुझे लगेगा कि कहीं और कोर्स परचेज़ कर लेना चाहिए वो भी हम लोग करेंगे। तो चलिए हम लोग मिलते हैं और क्लासेस को अच्छा बनाते हैं। लगातार हम लोग एक रास्ते को फॉलो करेंगे ताकि हमें एक बढ़िया मंजिल मिले। बस इतना ही, धन्यवाद।